8,46,000 रुपे की spelling क्या होती है और 8,46,000 रुपे को check पर लिखने का सई तरीका क्या होता है यह हम आज इस वीडियो में सीखेंगे 8,46,000 रुपे को English में हम 8,46,000 रुपीज कहते हैं और अगर हम account पर check देना चाते हैं तो check के सब सूपर corner में हम account पर only लिखेंगे फिर जहाँ पर पर ABC name लिखा हुआ है वहाँ पर आप उस person या company का name लिखेंगे जिसे आप check देना चाते हैं और नीचे आप लिखेंगे 8,46,000 रुपीज और इसकी spelling होती है और उसके नीचे 8,46,000 रुपे मातर लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक पाशा में ही चेक परें और राइटन साइट में जो box दिया हुआ है उसमें 8,46,000 रुपे को अंकों में लिखना है जिसके लिखने का तरीका है 8,46,000 फिर तीन बार आपको 0 लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है माउस नाम से उपर आपको अपने signature करने होते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारी चैनल को सिब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें आपकी लाइक हमारे लिए बहुत माइने रखते हैं यद就是 जब लुगा हमारे थापकी लाइक हमारे शोपके हमारे से हमारे खाया हमारे सब्सक्राइब